नमस्कार, मह टेक नारण भट्राई ही जो बुदवार सम्पन्न राष्टे सभा चुनाम मा 19 सीट मत्ये नेकपा एमाले एक सीट मा मात्रे विजाई भायो बाकी सभाई अर्थात 18 सीट सत्ताधारी गठबन्दन ले जीतियो तर त्यो मत्रे एक सीट को जीत पनी एमाले का लाकी संकेत मही साई अपरत्याशित खुशी रा उपलब्दी जस्तो बनेओ किना कि त्यो एक सीट मा पनी स्वेम नेकपा एमाले को जीतने आशा थिये न एमाले अध्यक्षे केपिसर मा ओलीले आजम अन्दा 20 दिन पहले नहीं यो चुनाम मा आफनो हार स्विकार गरिशके का थिये रभने का थिये नेकपा एमाले माथी गर्न सकने हानिकारक र नक्सान दाई प्रहार को यो अन्तिम किस्ता हो मतलब यो चुनाम नई एमाले का लागी अन्तिम हानिकारक र नक्सान दाई प्रहार होने चा सत्ता गठफंदन बाट ओलीले भने का थिये उली लाई उई दिन मही माधब कुमार नेपाल ले खिशी ट्यूरी गरेका थिये रव माधब नेपाल ले भने का थिये ओली ले राष्टिये सबार चुना महार स्विकार गरी शकेका छन, प्राय जय स्विकार गरी शकेका छन, तर कसरी स्विकार गरेका होलान उली ले ओली को सभाव लेता ते यो दिदाईन तीन साता पईलेको यो जुहारी एती बला सुनन लायक छा सुनन राष्ट्रिया सभाको निर्वाचन माग भारगते शंपन्न हुंचा मद्दान हुंचा तेस्मा भारगते रतेशको परेणाम आम्रे निम्ती अलिक परदिकूल आमन सक्ष्ण आज तमाहले सुनन भायको ला कि अपी वली कोई रभाषन यो भाषन मा अव राष्ट्रिया सभाको चुनाम मा हाम्रो पराजय निचित्स अवन स्विकार गरेको येश मा हाम्रो अलिकदी श्वकरात्म परेणाम आयन भनेर अनुठों माननु परने कुने आवस्रिता चोई सुननुबाय होई ना हार स्विकार गरेका चे पराजय स्विकार गरेका चे येदि आमरो एकाउन न छावने आमे जित्त्यूं दुई जान मांची तलमाथी पार दिदा आमरो उन्हां चास मा जर्च विपक्षी गठ बंदन मनने शुन चाईले यो अपभित्र गठ बंदन यो प्रतिगामी गठ बंदन येशो उन्चास वर्ट एकाउन ना हुन शक्षा और चालिश वड़ बाहुन ना हुन सक्षे और चालिक वड़ पश्फन न उनु शक्ष पइनiesट्वड़ पश्फन नाहां शक्षे और आमी पश्षण बद पावच जानमांचे तेस्वड़ बिगार्दाखेरी आमरो इस्तिती 55 जहर्न सबसे नितो घर्पार काशिए पराजय सुपीकार करें काशिए तरह कोसरे सुपीकार करें होला तियो सभावन तदेनाई तियो दंभी सभावन तदेनाई तिनह तहका नेर वाचान अरुमा नेक पग एमाले माती गर्न शक नेहां नुक्षान दाई प्रहा और अंतीम किस्ता यो आई के आई पुटाग तत्तो आरूले करे अंतीम किस्ता यो, इस पहिंए पंजहामा जादा अब उप्रांग उनिया रुशन त्यो हर चteं रहां दह से त्रहां दत्त कामें भार नहों उस्टाय। कि बाद कामें भाद काहूनें। कि बाद कामें बीद्वन्श कार नहों जो जती कमज़र उल्लाइ गठवन तरही बड़ता चाहिए हुच यह जो आम्रो शक्तिको आधार मां बनाई एका अहले यह जनता मदाता हों ना पहिली ने निर्वाचित प्रतिने दी हरू मद्दाता हुने अबस्था मा निर्वाचित पहिली कही जनमाद बाट हामरो बेगले परिस्थिती को जनमाद बाट जो निर्वाचित वाएगा थीए तिने हरू लाइने येवटा बिगारने बतकाउने इस्थिती बाट र प्रति हुप्तिijn को नइम बने रहा हो फिए यहतु सब्सक्राइन . आउने चुनाब मा अईलेको यो सत्ता गठवन्दन नहीं रहन छवा रहन त्यो नहीं संद्यास्पद छ गठवन्दन भायना वने आपनो अस्तित्तो संकट मा परने डर खासगरी प्रचंड र माधब नेपाल लाई अलिब बड़ी नहीं देखिन छ तेसले उनियरू पात चखाऊन रा आपनो अस्तित्तो रक्षा का खातिर पनी कसरेगरी यो गठवन्दन लाई आउने चुनाब सम्मा मा ब्रकरार राहन चाहन चाहन छन रहीं जो राष्टे सबा चुनाब मा जस्तै एमालेको पतन देखन चाहन छन भागबन्दन मा प्राप्त उने जे उप पुनारो दये कांग्रेस लाई मन्जूर छैन तेस अईले यो अईलेको गठवन्दन लाई कायमे राखेर भय पनी ओली लाई रोक्नु पर्ने मत कांग्रेस मा पनी बलियो छ जनता समाज बादी को पनी करीब उस्तै चा जसपाको औनी एबम परकारले अईलेका सत्ता घटक दल अरू कसे गरी ओली लाई रोक्न चाहांचन ओली कई बिरुद्ध को यो मर्चा बंदी को प्रेडाम हो अईलेको गठवन्दन ओली फरकेर सत्ता मा आये वाने यो सिंगो गठवन्दन को इलागी धक्का हुने छ गातक हुने छ तिव परकार को साजा भुजाई र मनोदा कारण आगामी चुनाब एमाले वर्षेज सत्ता गठवन्दन को सोरूप मा देखिने छ एमालेको पनी अन्य दल अर्शंग गठवन्दन न होलार किन मने चुनाब मा जसाई गरी पनी जीत निकालने मनदसा हुन छ यो प्रश्णको उत्तर रोचक हुने छ तेसमा केई बेर म केई थप केई पर्थिकरिया र संकेत में तेसको केई चर्चा गरना जरूरी छे इजो राष्ट्य सभा चुनाब को परिणाम को संदर वलाई तरसमुद एमाले लाई स्वाच चाहाऊने र गठवन्दन को ताकत द्याखाऊने ताकत में रमाऊने अंतिम किस्ता त्यो मौक थियो हिजो को राष्ट्य सभा चुनाब 19 सीट को लागे भायको चुनाब अब गठवन्दन ले एमाले माथी नक्सान गरने ठाउँ छाई न यो एमाले नताहर को एति बिलाको पर्तिकरिया हो दाबियो एमाले दाबिया अनुशार्त हिजो के चुनाम मा पनी सत्तादारी तर केंड्रमा शत्तादा गठवन्दन ले गठवन्दन ले जो सत्तादार पनी न श्कान गरने भागेरी नहीं ठाउडियो .. साताई पर्देश मां गठ बंदन को चुनाभी सम्यंत्र गठन गरिये को थियो जा सरीकेंद्र मां सत्ता गठ बंदन चा सात पर्देश मां चुनाभी गठ बंदन एमाने लाई कसे गरे हराऊने सर्तमां तयो सम्वेंत्र ले गठवन्दन को उमेदबार लाइए हर हाल मा जिताओने रह एमाले लाइए सुन्ने मा रोकने जिम्यवारी पायाको थियो सम्वेंत्र ले त्यों बलियो सत्ता गठबंदन का बाब जुद पनी एमाले उमेदबार विजाई भाय का चन। रिक्त हुदैगरे का राष्ट्ये सबा का 19 सीट मत दे 18 सीट मा गठबंदन का उमेदबार नहीं विजाई भाय एक सीट एमाले का भाग मा परियो परदेश नमर एक बाट त्यो तो हक चुनाम मा त्यों इस्तिति नहुन सक्ष केंडरले लाधे को जुन बाद्यात्मक अबस्तलाक अपनी पाठी का इस्थानी निकाई एहर ले अश्विकार गरना पैनी सक्षन त्यों इस्तिति आउनी चुनाबर मा रहने चाहिन वनने पैनी बुजाई छा त्यस्मा धि भीत्रकु अंतर घात एथी बेलां चर्चामा अईले आयकोच सताव मां अंतर घात के कारण ले एमाले का उमयदवार रे जीते बनेर आईले तेवो विशाय पईदा बायकोच अंतर घात को शारी बायो तेयो चर्चामाहर आइनी चास़ो मां और खोजी मां पनी छ गठमदन बाहर पनी यह एमाले तेसको बिस्तार चाहन छा थे अंथर घात को यह परकार को प्रेडाम को आगामी दिन ओर मा एमालेल का लागी तियो चाहना को विशे हुने छा आगामी चुनाव हरुमा अंथर घात पईदागर न एमाले इच्छो कुने छा राष्ट्रे सबाको यह अंतिम उत्षब थियो अब गठ बंदन ले एमाले लाई दिन सकने अरको धक्का कुने बाकिर रहे न भनिये को चाहने अंतिम उत्षब बाठा जस्तों कि एमाले उपर मास्वचिप विश्नु रिमाले सामाजिक संजाल ट्वीटर मां लेखे कासन अपहरित पुरानो जनमत को बल मां गठ बंदन ले मनाउने अंतिम उत्षब शकियो चौतरिफी घेरा तोडेर विजाई स्वनाम ग्याल्जन शेर पालाई हार देक बधाई उनले उननी सीट मादे परदेस नम्मर एक को एवटा सीट मां विजाई भायका थिये उनी एमाले को एक सीट बचाउना सफ नाक त्य गरने सा इस्पस्ट शा निर्वाचन हुदा एकलो एमाले सिंगो गठ बंदन माथी भारे हुने भयकाई कारण ले उनी हरू अथ्वार गठ बंदन वाला हरू चुना बाट भागने बाहना बाजी गर दाईशन रिमाले अगाडे लेके का छन सम्मिधान र कानुन मा रहे का छिद्र हरू रत्यस्ट मा खेले र चिद्र हरू मा छिरे र मेहनत का साथ जारी गरिये को सम्मिधान लाई च्याकने धून मा अईले सत्ता गठ बंदन हरू रहे का मना र यो परकार ले विश्णुरी माले ट्वीटर मा पर्तिकर्या पोखे का सन। तरस्वें यो परकारले राजनितिक दल का नेता हरूले चुनावी हिसाब किताब राखन अब शुरू गरे का सन। नाफा गाटा को आकलन र आगामी चुनाव का परिद्रिश्य एवं परणाम बारे बहस्र चर्चा बढ़दाई गई रहे को साथे पर्देश को चुनावी मोर्चा बंद अब धते हेर्दा पांच दलीय सत्तागठ बंदन र धेकप एमाले बीच मही खास गरी मुख्य पर्तिश्परता हुने आगामी चुनाव हरूमा तेवो देखींच ये से गरी आगामी चुनाव हरूमा पनी यो खालको पर्तिकरीय यो खालको अबस्ता रहला एदि यही परक कार को सत्ताधारी तालमेल रय वने एमालेका लागे आउने चुनाप कस्टा करूने देखीन जो परिद्रिश्य लाई केला उदा तरह पांस दलकई मिले महतो रहदा समेत एक जाना एमालेका उमेदबार विजयी भाय और का एक जाना लिए गठबंदन लाई टक कर दिये और बरा बर्कु मतर आयो रो गोलपरसथवारा गsmन्हाओ गठबंदन में गौयो सत्ताधबंदन बित्र अंतरगाहत को आरोप उले, ऊपज्ये गोषओ तेहां वित्रे घककाल को अभीश्वांस को वातावण मानेकोषँ चामबिन गर्ए हार को कारण पत्त लगाऊनु परने माग सत्ता गठबंदम उठे को छ एमाने लाई क्लीन स्ट्रीप गरने सक्खाब पारने गठबंदन को पैयारी रातेषका लागी बनेको जुन तला-तला सम्हा को जुन सम्मेंत्र थियो तियो सम्मेंत्र को आउचिताय मा प्रस्ट न उठेको चा गठ बंदन वित्र संका को बातावरन बढ़ने देखिंच तर अरक तर्फ शर्षर्थी नतिजा आरूला ये हेर्दा राष्ट्य सवा मां बलियो पकड रहेको एमाले अवत्य हाँ पनी कमजोर बने को प्रस्ट देखिंच उन्नीस सीठ मा देको ये चुनाम मां एमाले ले आफनो सात वता सीठ गुमायको छा ये माले को बलियो केंद्र सरकार गुमेव ये शा गाड़ी नैं परदेश सरकार अरू बखा भाग डले गुमेव एमाले को हाथ बाठ राभ राष्ट्य सवा मां राहेको बलियो उपस्तिति मनी एमाले संग अब रहे न एक पची अरको गर दई नेकपा एमाले को सक्ती रशत्ता गुम दई गय को इस्तिति छा यो इस्तितिमा एमालेको अबको आशा रो अपेक्षिया छा कि गुमायेको त्यों सत्ता त्यों सक्तिलाई अबका चुनाव हरु बाट पुना आर्जन गरने तेसेले एमालेको भनाये छा हामे हारने र गठवन्दन ले जितने अनि उसले खुशी मनावने अंदिम किस्ता थियो यही ही जोगो राइस्टिय सवा चुनाव अब गठवन्दन ले उत्सब मनावने अपसर पाउने छाईन एमालेको पर्तिकिरिया दीरायेका चिने ती बला आउने चुनाव बाटा एमालेले सत्तामा पुनरागमन गरने उनियरको दाबी छा तर सत्ता गठवन्दन यही इसाबले अगी बड़े बने एमालेको पुनरागमन कठीन हुने छा एमाले सगलो पाती र नेकपा मावादी मिले र अईले बंदा अले कती शक्तिसाली मानें अगी को जन्ड़े दोईतियायको ओली सरकार तरह अवन्य एमाले सगलो र आयो एमाले मैं विवाजन आयो मादमने पाले बेगले दल तरतागर अगारी बड़े को इस्तिति छा एमाले बचे ना सगलो ना तो मावादी सात्मा छ त्यस्वाथी सत्ता धारी पांच जलिया ग मर शरा उने देखी देई छ त्यू एमाले को आशार अपेक्षा त्यस्माथी अगीलो चुनाम मा जस्तो ओली को चमक अजय छता अईले ओलीले बाडे का विकास का सपनार घर्चे का ती चुनावी नारा अब जन्ताले फेरी पत्यावलान ओली सरकार को जन्ने चार बरसे का काल को उपलव दिको मुल्यांकन पनी पक्काई होला यो आखामी चुनाम मा इप शेय अरुले पनी चुनाम मा अर्थता राखछने और को तर्फ के एमाले को चुनावी ताल मेल अरु दल संग नहोला अने दल संग जशरी अईले सत्ता गठपन्दन चा एमाले को में दे पाच्चा मां आउने दल हरू रर नेताहरू को नाम हो लोक्तांत्रिक समाज बाधी पाठी लोशपा चसका नेताहरू महंत ठाकुर राजंद्र महतो तेसे गरी अईले अरको पाठी संग पनी अली बड़ी नाम जोड़ी देगायको छा ते पाठी हो जनमत पाठी र अद्धक देखिन छो तेसे तर राप्रपा का कमल थापालाई समय जोड़े रपने चर्चा हुने गर्ष तर कमल थापाले राप्रपामा पकट गुमायको अवस्थामा तेसले खासे अर्थ राग दैना भन्ने मत पनी छो राजंद्र लिंग देनले राप्रपाको आफ़रो पकट लि उने भरपूर संभावाना रहन छो बेगले अवस्ता बन्ने क्रमपनी रहला चुनाव सम्मा किनकी चुनाव ले धेरे संभावना का दोका अरू खोल छो तर अईले का धेरे आधार्र काराको आण हरु और ईले को बस्तुगत इस्थितिले आकलन गर्दा आगामी चुनाब मा एउटा केंद्र वलियो रूपमा होनेचा नेपाली कांग्रेस सहीत को शत्ता गठ बंदन मने और को वलियो उस्साइगरी केंद्र होनेचा नेकपा एमाले वा एमाले लाई मियो माने रा गाशी ने अन्य दल सहित को त्यो चुनावी तालमेल अथ्वा त्योप परकार को गठ पन्दन संभावना जे पनी रहंचा कि नमनी चुनाव हो जो पनी ओली माधब बीच मा बेमेल थियो उली परकार बीच मातर निकेट टकराब नहीं थियो तई पनी उनियोर को तालमेल र एकता बने हो बाद्यताले उनियोर लाई एक्ठाव मा उभ्याए हो दल एकिकरण हरू भायो चुनावी मर्चाबंदी भायो सत्ता सहकार्य भायो कम्निस्ट शाइनोले पनी फेरी ओली पर्चनला निकत्मा पो ल्याउँ लाकी संभावाना त्यो पनी शांकट नहीं सामुन्यमा देखिपजी एकरकाको अस्तित्त्य रक्षागाई लागी भाय पनी फेरी मिलन नहोला भन्ना पनी शांकटले मांचलाई मर्ना मन्ना बाउलाउनो निको बनाउँ शांकटले संभावाना जे पनी रहांचा किना में चुनाप जती जती नजीके दे जांचा इस्तितिमा फेर बादल बड़ दे जांचा कांग्रेसले गठबंदन एदी रुचाय ना भने विकल्पहर को त्यो अबस्तामा खोजी उनेचा ओली संभाम मिल्ना शाकीने अवस्ता अनि कांग्रेसले अईलेको यो गठबंदन नचाहने अवस्ता रय भने खासकरी प्रचन नरा मादम नेपाल का लागी निकै तो बला असहज इस्तिति उनेचा रा उनेर का लागी अंतिम बिकल्पह उनेचा लवतनी भ जोडीन सक्षन तो सम्मामाना रहन शा एस्तो अवस्ता मा एमाले यहुटा क्यांप नेपाली कांग्रेस को अरको क्यांप रा तेस्रो क्यांप परचन्ड मादम बाबुराम उपेंद्र को यो परकार को रहने देखीन चाहर चुनावी परिद्रिष्य अलिके त्या मिले बने देखिन छा कि कसे गरी यो अईलेको सत्ता गठपन्दन बत कियो सत्ता मा फर्किने उपाय एमाले का लागी एथी बला सर्वादे खोजी मा छ र एमाले ती बिकल पहरुमा लागी रायको बन्न ती बुझन शकिन छ अब ब्रेक लिगो तरस्विन हमिले कारेकों को पईलो खन्नमा ही जो संपन्न राष्ट्रे सवा निर्वाचन को परेणाम र यसले आगामी चुना भरो लाइद दिने संदेश केवो तेशको कसी मालकती समेक्षे गरेऊ अब अंतिम्मा यातायात कारेलाये मा मंत्री पुगदा को द्रिश्य यो अली फरक पर्षंग आमेले हेर नीचों बागमती पर्देश का यातायात मंत्री गंशाम दहाल आज एकांत कुणा मा रहेको यातायात व्यावस्ता कारलाए पुगे का थिये छड़के निरिक चेकड का लागी तेसक्रम का इके द्रिश्य हेरू वह रागी देख माई पुगे का लेजनात वागी में पाइसा का अइन आप में म।रा आज पारो अँड़के मा अखिक मान्गी का छाण वक्रावस्ता का नितनाक अगा दोैसं अखिक मार्ग में नहीं फुगए प्ली सं ieकोषो का अगा वागना उन 115त अखिए लगाए ड़िक गाहत दाल मेंजय को किसी समाुआ बारना ठीचके לך्वा कि पokus पूरीरे कान। तुझा हे कि पृषिक में भी उपके ले का ली हाओ ती है समने लगे कान बारना भी मेंन आया के से रेकार को यहां वी तो बारना की ती ही आय में बारना रे कторовना finा मैंने दो भुप है? जिए टुकोरी ऊंची रिखायी। आप अप अप आ की बारी आज़ा है। जिए हो आपताि की सबाई है। जगके क्योंटाऍवरों ऊची परेखा है। तो फेखाय सब्सक्राइब का आप नम्हें घंची आप एक परेखाया है। कि आदना भी रहे वे फिल्गािक वाने प्राव अरे वॉली को भी घना भी एन वादी सदरोजें. कि आ थोली हो ओ जा आजुँ है वाish आराह तावी को डिल और दराफज्ट थे लिखा वडिया ए ता खा остав जो हमार c đến। टोकन फुगेना बनने बनेगे का इलेमेंगा है। परदेश मंत्री को यो परचार बने अजमाई शाके काचन। परचार में आया काचन। उपलब्दी हाता लाग शेका कीयेता मुख्य सवाल चाएं। तियो उपलब्दी को संदर बचाएं। निकाई संकामाई इचा। कि एस अगिका एस्ता इस्टन ट्र एस्ता परचार बाजी सवाई हावादारी साविद्भाया काचन। शेवागराई को सास्ती रा लुटेरा हारोको मस्ती मां कमी देखियान। तई पनी सुनों मंत्री को कुरा। कि एस अगिए मांशी हो अरले कि यह कार ले अरले कि बंदाम गराउना तिर आले पड़िक भजे विचाउली आरुले इस बाज़िव बिचाउली आरुले रोक नागो लाई आमने कार ले पानी पड़ा लेशंगरे का छो। पत्रकार अर्ले पनि बेला बखात आरा ती विचाउली आरुको बारे मां अली बड़ी एस्पोच गर्दीना परियो तियो बहायो पनि अना बशेक पईशा खर्चा नगरी काना आवसे तिया राधस दत्तिर्न परियो तर अना बशेक पईशा खाया काम उनी कुरार को अंधेवार न सकिन दियो तियो ओधा कथी पेड डूबलिकेशन लाई पनि रोक ना सकते हूं विचाउली आ मारफद होधा कथी पेड शमास्य था भूबलिकेशन लाई पाशी शेवाग्राय वह दिए भुखः पाऊने यह समास्या लाई पनि अर गर्न को लागी पत्रकार अना पित्र अरुको पनि तिया स्वयब को आवसेक्ता छा जून खालको जटिलता छा समास्या छा अब कारले मा आवसेक्ता अंशार को दर्ब राम्रो कर्मचारैर में लुझे डिवह सित्स चल्व में तुछ्या आप्ता कर्मुचा का की बढिक्तव में यहीं काने कम केशना है सब्सक्तों में किलिवोरा चका Ст RICHARD रवां और आपिश्ता काम zteकप्णिस रसंगसां किल चल्व दो सारेकर्म गोचे बहिता है सब्सक्राइब करते हैं नाइशियत दिनी शुदार्नी चेतावनी दिनी काम अरुपनी आमी गर्चम वीच मां पल्लेत्यों भुविगा खेल्च कर्माचारी अरलाइब काम गवारा तीस्ता विचावली अरलाइब पनी पंट्रोल गारना पर्चा बंदी छा समस्या कारालेहरूमा युः देरे छन यातायाद ब्यवस्ता काराले गर्चमत्य माइ भायको अग्व आ कारलेको रूपना मानें जह मालपोत नापी लगाहतें स्ता अने सर्कारी कारलेहरूका निके Freeman समस्या आरु छन यो देराई यस्तो काटनाकरम बैशरकेको छा शुदार को साचिके चाहना हुनेले रह सुदार गरने उती हुनेले प्रदेश का यातायात मंत्री कु एकाद दिन यो परकारली चर्षाता वोला तर इस्तिती सुधरिने छाईना इस्तिती सुधार्ने नहीं हो भने हो हल्ला कम काम ज्यादा गर्नुपर्ने बायो मंत्री चुँ छटके अनुगमनले समाधान दिना ब्याभारीकर नितिगत कठीन अरु थुप्राई चन समस्या अरु चन ती केला आयरत इसको हल निकालनू परेऊ विज्यारु बाटे तेहीं भीत्राई बाटे समाधान खोजीनू परेऊ तेहां थाचा येसको समाधान क्यो तर समाधान खोजी एको शहीना कर्मचारी को कारे दक्षेता बडाउने और नि कम शुदार कर्मचारी को नियत मा पने ृष्यार चाई एको सह विज लिया भगाऊने इस्थाई समाधान खोजी घु हाउस तो, आजलाई विदा ओन्चू, नमस्कार